Nisekoi Episode 17 की शुरुआत में हमें एक फेस्टिवल को दिखाया जाता है, जहाँ पे सभी लोग काफ़ी ज़्यादा एंजॉय कर रहे थे और तभी हमें इचिजो को दिखाया जाता है, जो कि एक स्टॉल में नूडल्स बना रहा था। तभी जो इचिजो का गैंग मेंबर होता है, वो बोलता है कि, मास्टर, आप एक ब्रेक क्यों नहीं ले लेते? वैसे भी आप काफ़ी देर से काम कर रहे हैं। तो इचिजो बोलता है कि, आज मैं वैसे पूरे शाम को खाली हूँ तो फिर मैंने सोचा है कि मैं कुछ काम ही कर लेता हूँ। और तभी जो इचिजो है, वो कुछ नूडल्स पैक करता है। तो ये देखने के बाद जो गैंग मेंबर होता है वो बोलता है कि मास्टर वो किस चीज़ के लिए है? तो फिर जो इचिजो है वो बताता है कि जो दूसरे गैंग मेंबर्स हैं वो बाकी स्टॉल में भी काम कर रहे हैं, तो मेरे को उन सभी को देने जा रहा हूँ। तो ये सुनने के बाद जो गैंग मेंबर होता है वो रोने लग जाता है और बोलता है कि मास्टर आप सब, आप हमारे लिए कितना ज़्यादा सोचते हैं। उसके बाद हमें चीज़ों को दिखाया जाता है जो कि जा रहा होता है और जाते जाते वो सोच रहा होता है कि मेरे को इनको मदद करने में कोई भी दिक्कत नहीं है, पर लेकिन आज रात को मुझे थोड़ा काम है। और फिर वो बताता है कि उसका एक मिशन है जो कि उसको कुछ भी हर हाल में करना है, और वो मिशन होता है कि उसे एक super ultra match making item लेना है जो कि रिलेशनशिप के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है और आपके लव को हमेशा सक्सेसफुल रखता है। और मैंने सुना है कि ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, जिसकी वजह से ये जिस टाइम में बिक्री में चालू होता है वो एक मिनट में ख़त्म हो जाता है। चाहे कुछ भी हो जाए, मुझे एक ना एक तो लेना पड़ेगा। और इसकी मदद से मेरे और ओनोदेरा के, और तभी वो एक लड़की से टकरा जाता है और वो लड़की चितोगे होती है। और वो दोनों ने एक दूसरे को देखते ही एक अजीब सा चेहरा बना लेते हैं। और तभी जो चितोगे है वो बोलती है कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? तो इचिजो बोलता है कि ये सवाल मैं भी तुमसे कर सकता हूँ। तो चितोगे काफ़ी गुस्से में बोलने लग जाती है कि मैं बस यहाँ पे फेस्टिवल को एंजॉय कर रही थी और मुझे तुम्हारा चेहरा क्यों देखने पड़ रहा है इतने अच्छे दिन में। तो फिर इचिजो बोलता है कि मैं बस अपने लोगों की मदद करने आया हूँ जिन्होंने यहाँ पे स्टॉल खोला है। और तभी वहाँ पे इचिजो का गैंग मेंबर भागते हुए आता है और बोलता है कि यंग मास्टर, क्या आप इन चीज़ों को भी ले जा सकते हैं, मुझे माफ़ करना पर। और तभी वो चितोगे को देख लेता है और काफ़ी हैरान होते हुए बोलता है कि अगर मैं गलत नहीं हूँ तो फिर आप मास्टर की गर्लफ्रेंड है ना। और उसकी ये बात सुनने के बाद जो इचिजो और चितोगे हैं वो काफ़ी ज़्यादा अजीब सा चेहरा बना लेते हैं। और यहाँ पे वो गैंग मेंबर बोलने लग जाता है कि ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, आप हमारे लिए इतना ज़्यादा हार्ड वर्क कर रहे हैं जबकि आपकी गर्लफ्रेंड भी यहाँ पे है, आप कितने ज़्यादा काइंड हार्टेड हैं। और ये सुनने के बाद जो इचिजो है वो मना करने लग जाता है, पर तभी वो गैंग मेंबर बोलता है कि मास्टर आप स्टॉल के बारे में भूल जाइए, आप अपनी गर्लफ्रेंड के साथ फेस्टिवल को एंजॉय करिए, ये काफ़ी ज़्यादा गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। और ये सब बोलने के बाद वो गैंग मेंबर वहाँ से रोते हुए चले जाता है। और यहाँ पे जो इचिजो और चितोगे हैं वो सदमे में चले गए होते हैं। फिर जो थीम सॉन्ग है वो चालू हो जाता है। उसके बाद हमें दिखाया जाता है जो चितोगे है वो बोल रही होती है कि हमारे साथ ही ऐसा क्यों होता है। तो चितो इचिजो बोलता है कि मुझे कैसे पता होगा। तो चितोगे गुस्सा करने लग जाती है और बोलती है कि मैं इस दिन का काफ़ी टाइम से वेट कर रही थी, अब तुम्हें ही मुझे ट्रीट करनी पड़ेगी। तो ये सुनने के बाद इचिजो बोलता है कि मुझे ही ऐसा क्यों करना पड़ता है। और फिर वो कुछ सोचता है और फिर बोलता है कि वहाँ पे एक और ऑक्टोपस बॉल का स्टॉल है, वहाँ पे चलते हैं। और ये सुनने के बाद जो चितोगे है वो बोलती है कि ऐसा क्यों। और फिर उसके बाद हमें वहीं पे दिखाया जाता है जहाँ पे वो स्टॉल वाला बंदा इचिजो को देख के बोलने लग जाता है कि यंग मास्टर आप अभी ब्रेक में हैं, क्या आपको कुछ चाहिए? तो इचिजो बोलता है कि हमें ऑक्टोपस बॉल चाहिए।
तो वो जो गैंग मेंबर होता है वो बोलता है कि यंग मास्टर आपको जितने चाहिए उतने आप ले सकते हैं। उसके बाद वो हमें दिखाया जाता है जो चितोगे है वो ऑक्टोपस बॉल्स को ही घूरे जा रही होती है और इचिजो बोलता है कि मैं सही बोल रहा हूँ, मेरा विश्वास करो, ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी है। और पर जो चितोगे है वो बोलती है कि राकू तुम्हारे यहाँ पे काफ़ी सारे गैंग मेंबर्स ने स्टॉल लगाया है। तो फिर जो इचिजो है वो बोलता है कि हाँ वैसे तो काफ़ी सबने लगाया है। तो चितोगे बोलती है कि इसका मतलब कि तुम्हें जो चाहिए वो तुम फ्री में खा सकते हो, तुम्हें जो चाहिए वो तुम फ्री में खेल सकते हो। तो ये सुनने के बाद जो इचिजो है वो बोलता है कि हाँ ऐसा बोल सकते हैं। तो जो चितोगे है वो एक बार खांसती है और फिर कमाल की तरीके से बोलती है, हे राकू क्या तुम मेरे साथ एक डेट पे चलना चाहोगे अभी के अभी? तो ये सुनने के बाद जो इचिजो है वो बोलता है कि तुम कितने शेमलेस हो। और जो चितोगे है वो बोलने लग जाती है तुम ही एक बार सोचो ये कितना ज़्यादा औसम होगा, एक चलता फिरता फ्री पास, तुम सोचो तो इसके बारे में ये कितना ज़्यादा औसम होगा। और इन द एंड काफ़ी ज़्यादा बोलने के बाद जो इचिजो है वो मान जाता है। फिर हमें दिखाया जाता है जो इचिजो है वो चितोगे के साथ जा रहा होता है और जो चितोगे है वो इधर उधर सब कुछ लिए जा रही होती है जो भी उसका मन हो रहा था। और तभी जो इचिजो है उसको कुछ दिखता है या फिर आप महसूस होता है आप बोल सकते हैं, और तभी वो पीछे देखता है पर वहाँ पे कुछ भी नहीं होता। और इचिजो सोचता है कि क्या वो बस मेरी इमेजिनेशन थी। और तभी हमें दिखाया जाता है वहाँ पे ओनोदेरा होती है जो कि छुप गई होती है। और फिर ओनोदेरा सोचती है कि अब मैं क्या करूँ, मैं बिना कुछ सोचे समझे एकदम छुप गई, बस एक बार मैं उस सुपर रिलेशनशिप चार्म को एक बार खरीद लूँ, उससे हमारे बीच में कुछ चेंजेस हो सकते हैं। पर तभी वहाँ पे मारिका आ जाती है और वो बोलती है कि क्या ये तुम ही हो ओनोदेरा? और फिर वो ओनोदेरा के सामने जाती है और बोलती है कि डायरेक्ट पूछ लेती है कि क्या तुम यहाँ पे उस सुपर रिलेशनशिप चार्म के लिए आई हो। ये सुनने के बाद जो ओनोदेरा है वो उसको मना कर देती है और तभी जो मारिका है वो कुछ नोटिस करती है। उसके बाद हमें दिखाया जाता है जो मारिका है उसने इचिजो और चितोगे को देख लिया है, वो भी एक साथ फेस्टिवल में। फिर मारिका बोलने लग जाती है कि अभी पिछले दिन मैंने उनसे पूछा था कि क्या वो मेरे साथ फेस्टिवल में चलेंगे, पर लेकिन उन्होंने बिना किसी सेकंड के देरी करिए उन्होंने मना कर दिया था और आज वो इन इसके साथ है, क्या हम मुझे उन्हें परेशान करना चाहिए? तो ये सुनने के बाद जो ओनोदेरा है वो एकदम मना करने लग जाती है कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। और फिर हमें इचिजो और चितोगे को दिखाया जाता है जो कि एक मास्क के स्टॉल के सामने होते हैं और जो चितोगे होती है वो काफ़ी ज़्यादा खुश होती है। और जो इचिजो होता है वो सोच रहा होता है कि मैं इस लड़की के साथ काफ़ी ज़्यादा टाइम स्पेंड करता हूँ, मैं इसका फेक बॉयफ्रेंड हूँ, जब से हम मिले हैं उसके कुछ ही टाइम बाद से मैं इसका फेक बॉयफ्रेंड बन गया। और यहाँ पे जो लोग होते हैं वो बात कर रहे होते हैं कि वो लड़की कितनी ज़्यादा खूबसूरत है और उन सब की ये बातें सुनने के बाद जो चितोगे होती है वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है और इचिजो को एक अजीब सा लुक देती है। ये देखने के बाद जो इचिजो है वो एकदम सोचने लग जाता है कि ये इतना अजीब सा चेहरा क्यों बना रही है। और तभी लोग ये भी बात करने लग जाते हैं कि वो बंदा कितना ज़्यादा अगली है, वो उस लड़की का कैसे बॉयफ्रेंड हो सकता है, क्या वो बस उसके साथ खेल रही है। और ये सब सुनने के बाद जो चितोगे है वो काफ़ी हंसने लग जाती है। तभी वो लोग बात करने लग जाते हैं कि वो लड़की युकाता में क्यों नहीं है, वो शायद बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेगी उसमें, पर लेकिन उसने पहना क्यों नहीं है। और ये सब उनकी बातें सुनने के बाद जो चितोगे है वो इचिजो से बोलती है कि क्या युकाता सही में इतना ज़्यादा अच्छा होता है? तो इचिजो बोलता है कि शायद से। और उसकी ये बात सुनने के बाद जो चितोगे होती है वो थोड़ी सी उदास होती है। तभी हमें दूर से मारिका को दिखाया जाता है जो कि इन पे नज़र रखे होती है और फिर मारिका बोलती है कि देख के लगता है कि वो लोग एंजॉय कर रहे हैं। और यहाँ पे जो उसके बगल में ओनोदेरा भी होती है जो कि हाँ बोलती है। और फिर हमें दिखाया जाता है वो लोग मछली पकड़ने वाला गेम खेलने आए होते हैं जहाँ पे जो ओनोदेरा है वो मछली को नहीं पकड़ पाती, तो फिर वो चिल्लाने लग जाती है कि कोई बंदा कैसे एक मछली को पकड़ सकता है, वो भी एक पतले से पेपर की मदद से। तो फिर जो इचिजो होता है वो बोलता है कि तुम हार चुकी हो, पर जो चितोगे होती है वो चिल्लाने लग जाती है कि पर मुझे एक चाहिए कुछ भी हो जाए। तो फिर इचिजो बोलता है कि तो ठीक है मुझे दो, मेरे पास और कोई चॉइस नहीं है। तो फिर चितोगे बोलती है कि पर ये जो स्कूप है ये पूरा टूट चुका है। पर जो इचिजो है वो बोलता है कि मुझे देखने तो दो, और फिर वो उसी टूटे ये से काफ़ी सारी मछलियों को पकड़ लेता है। और ये देखने के बाद सभी लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं। और इचिजो बोलता है कि तुम एक चैंपियन के साथ बात कर रही हो। और तभी जो स्टॉल वाला बंदा होता है यानी कि इचिजो के गैंग मेंबर का, वो बोलता है कि अच्छा तो यंग मास्टर ये आप हैं, आपके लिए तो मैंने एक स्पेशल गेम तैयार करके रखा है। और फिर ये सुनने के बाद वो काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है इचिजो, और फिर वो एक बड़ी सी गोल्ड फिश निकाल देता है और बोलता है कि यंग मास्टर ये आपके लिए है। और तभी जो इचिजो है वो इस गोल्ड फिश को भी पकड़ लेता है जो कि नेट में ही मतलब कि उस चीज़ में ही फंस जाता है। ये देखने के बाद और भी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं वो सभी लोग। और वो स्टॉल वाला बंदा काफ़ी उदास होते हुए बोलता है कि नेक्स्ट ईयर वापस से आना यंग मास्टर। और यहाँ पे जो चितोगे होती है वो बोल रही होती है कि वाह तुम तो काफ़ी ज़्यादा औसम थे। और जो इचिजो होता है वो बोलता है कि सोचता है कि मैं भी काफ़ी ज़्यादा शौक हो गया था ये देखने के बाद। और उसके बाद वो कुछ गोल्ड फिश को देता है चितोगे को और बोलता है कि उन सभी को लेके कोई भी फ़ायदा नहीं है, तुम अभी बस दो का ख्याल रखो, मैं तुम्हें दिखा दूंगा कि इनका ख्याल कैसे रखना है। और जो चितोगे है वो उन सभी गोल्ड फिश को देखने के बाद काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है और उसके बाद उसको thanks बोलती है। तो ये सुनने के बाद जो इचिजो है वो थोड़ा शर्माने लग जाता है। और तभी हमें पीछे से मारिका को दिखाया जाता है जो कि उन गोल्ड फिश के पॉइंट मतलब कि पैकेट को काटने वाली होती है, पर जो ओनोदेरा है वो उसको रोक लेती है। और तभी जो चितोगे है वो बोलती है कि ये इतना बड़ा क्राउड किस चीज़ का है। और तभी जो इचिजो है उस क्राउड को देखने के बाद शौक हो जाता है और बोलता है कि मैं तो अपने चांप के बारे में भूल गया था। और तभी जो मारिका है वो भी एकदम निकल आती है और बोलती है कि अभी शो टाइम हो चुका है। और तभी बोलती है कि होंडा मेरे लिए रास्ता क्लियर करो। और उसकी जो असिस्टेंट होती है वो रास्ता क्लियर करने लग जाती है और मारिका भी भाग जाती है। और उसको देखने के बाद जो ओनोदेरा है वो सोच रही होती है कि जो मारिका है वो अपने प्यार के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है, वो मैं, मैं उससे काफ़ी ज़्यादा जलन करती हूँ, मुझे भी उसकी तरह होना है, तो चलो मैं भी कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ अपने चांप को लेने के लिए। और तभी जो हमें इचिजो को दिखाया जाता है जो बोलता है कि चितोगे मैं वहाँ पे जा रहा हूँ, मुझे कुछ खरीदना है, तुम यहीं पे वेट करना। तो ये सुनने के बाद जो चितोगे है वो बोलने लग जाती है कि ऐसे तो हम लोग अलग हो जाएंगे। तो ये सुनने के बाद जो इचिजो है वो बोलता है कि हाँ ये तो तुमने सही कहा। तभी जो चितोगे है वो काफ़ी ज़्यादा शर्माते हुए आगे चल के इचिजो का हाथ पकड़ लेती है और बोलती है कि इस तरीके से हम लोग मतलब अलग नहीं होंगे और मैं तुम्हारे साथ चलूँगी, तुम्हें जो भी ख़रीदना है, और वैसे भी मुझे तुम अपना फ्री पास नहीं खोना कहीं पे।
और जो इचिजो है वो भी काफ़ी ज़्यादा ब्लश करने लग जाता है और उसके बाद वो लोग चले जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा मुश्किलों के बाद जो इचिजो है उसको एक चांप मिल जाता है। तो चितोगे बोलती है कि अगर तुम्हें मिल गया तो चलो यहाँ से निकलते हैं। और उसके बाद जो इचिजो है और चितोगे उन दोनों का हाथ एक दूसरे के हाथ से छूट जाता है और तभी जो इचिजो है वो एकदम बोलने लग जाता है कि मैंने बोला था तुम्हें और तुमने फिर भी छोड़ दिया। और तभी उसको एक हाथ दिखता है और वो उसको बाहर खींचता है तो वहाँ से ओनोदेरा निकल जाती है। और जो ओनोदेरा होती है और इचिजो होते हैं वो दोनों एक दूसरे को देख के काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं। और इचिजो सोचता है कि जो चितोगे है वो ओनोदेरा में बदल गई और हमें यहाँ पे चितोगे को दिखाया जाता है जो कि सोच रही होती है वो कमीना कहाँ गया। और हमें इचिजो और ओनोदेरा को वापस से दिखाया जाता है जहाँ पे जो ओनोदेरा है वो इचिजो के हाथ में चाम को देख लेती है और फिर बोलती है कि इचिजो क्या तुम यहाँ पे चाम को बाई करने के लिए आए थे? तो इचिजो है वो उसका जवाब नहीं देता और उसका बात को पलटते हुए बोलता है कि तुम्हारे बारे में क्या, तुम क्या तुम भी यहाँ पे चाम को बाय करने के लिए आई थी? पर जो ओनोदेरा है वो मना कर देती है और बोलती है कि मैं तो बस यहीं पे थी। तभी वो दोनों नोटिस करते हैं कि जो इचिजो है उसने ओनोदेरा का हाथ अभी तक नहीं छोड़ा है। तो फिर वो दोनों एकदम शर्माते हुए इचिजो अपना हाथ हटा लेता है और फिर ऐसे दिखाता है जैसे कि कुछ हुआ ही नहीं। और फिर जो ओनोदेरा है वो बोलती है कि मैंने देखा था कि जो चितोगे है वो तुम्हारे साथी थी, अभी वो कहाँ पे है? तो इचिजो बताता है कि भीड़ की वजह से वो दोनों अलग हो चुके हैं। फिर जो इचिजो है वो सोचता है कि पता नहीं चितोगे इस भीड़ में सही ठीक होगी या फिर नहीं। और उसके बाद हमें यहाँ पे चितोगे को दिखाया जाता है जो कि चिल्ला रही होती है, बेवकूफ़ तुम कहाँ पे चले गए। और तभी वो आसपास में लोगों में देखती है जहाँ पे सभी जो लड़कियाँ होती है उन्होंने युकाता पहना होता है। तो फिर वो सोचने लग जाती है, जब भी मैं आसपास देखती हूँ तो फिर मैं कई सारे लोगों को देख लेती हूँ जो कि युकाता पहने बैठे हैं। और फिर वो कुछ सोचती है जो कि हमें बताया नहीं जाता। और तभी हमें इचिजो और चितोगे को ओनोदेरा को दिखाया जाता है जो कि अभी भी भीड़ में थे। और फिर इचिजो बोलता है कि हमें भीड़ से बाहर निकलना पड़े निकलना पड़ेगा वरना हम उसको नहीं ढूंढ पाएंगे। तो जो ओनोदेरा है वो हाँ बोलती है। और उसके बाद जो इचिजो है वो सोचता है कि मैंने अभी लकी चार्म को बाय किया और मैं ओनोदेरा के साथ अकेला हूँ, क्या ये लकी चार्म की वजह से है? और मैं चितोगे के लिए काफ़ी ज़्यादा बुरा फील कर रहा हूँ। और तभी वो सोचने लग जाता है कि मैं उसके लिए बुरा फील क्यों कर रहा हूँ। और यहाँ पे जो ओनोदेरा होती है वो सोच रही होती है कि मैं अपना लकी चार्म तो बाय नहीं कर पाई, पर लेकिन मैं इचिजो के साथ अकेली हूँ, यही काफ़ी है। तभी जो इचिजो है वो एक बंदे से टकरा जाता है और उसका जो लकी चार्म होता है वो गिर जाता है। तो ये देखने के बाद ओनोदेरा बोलती है कि इचिजो तुमने अपना लकी चार्म गिरा दिया, और फिर उसको उठाने जाती है कि उसके जो चप्पल होते हैं वो टूट जाते हैं। ये देखने के बाद वो दोनों कुछ देर शांत होते हैं। उसके बाद हमें दिखाया जाता है जो इचिजो है वो ओनोदेरा को अपने पीठ में उठा लेता है और जो ओनोदेरा होती है वो काफ़ी ज़्यादा शर्मा रही होती है और इचिजो भी बहुत ज़्यादा शर्मा रहा होता है। और फिर ओनोदेरा बोलती है कि मुझे माफ़ करना, मैं काफ़ी ज़्यादा भारी होंगी, पर जो इचिजो है वो मना कर देता है। उसके बाद हमें दिखाया जाता है जो इचिजो है उसने ओनोदेरा की जो चप्पलें हैं उनको ठीक कर दिया होता है, पर और उसके बाद वो जाने वाला होता है चितोगे को ढूंढने, पर तभी जो ओनोदेरा है वो उसको बोलती है कि तुम्हारा जो लकी चांप है वो मिल नहीं रहा। और तभी वो देखती है कि एक बिल्ली उसको ले जा रही है, तो फिर वो इचिजो को बताती है। और ये पता चलने के बाद जो इचिजो है वो उस बिल्ली का पीछा करने लग जाता है और जो ओनोदेरा है वो उसको मना करने लग जाती है, पर इचिजो भाग चुका होता है। और हमें दिखाया जाता है जो बिल्ली होती है वो मारिका के पास आके बैठ जाती है और यहाँ पे मारिका सोच रही होती है कि मैंने उस लकी चांप को पाने के लिए काफ़ी कोशिश की पर मेरे को नहीं मिला। और तभी वहाँ पे इचिजो भागता हुआ आता है और चिल्लाते हुए उसको बुलाता है मारिका को। और जो उसको दे मारिका इचिजो को देख के काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है और बोलती है कि मैं जानती थी कि आप उसके उस लड़की से ज़्यादा मेरे को पसंद करते हैं और आप उसको छोड़ के मेरे पास आ चुके हैं। पर जो इचिजो है वो बोलता है कि वहीं पे रुक जाओ, कुछ बोलना नहीं और हिलना नहीं, और उसको एकदम पास आ रहा होता है। ये देख के के बाद वो काफ़ी ज़्यादा शर्माने लग जाती है और बोलती है कि आपको नहीं लगता कि हम लोग काफ़ी ज़्यादा जल्दी ये सब कर रहे हैं? आप मैं जानती हूँ पर मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ, पर लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा जल्दी हो जाएगा। और ये सब बोली जा रही होती है। जो मारिका है वो उसके कंधे पे हाथ रखता है और एकदम से डाइव मार देता है बिल्ली पे, पर लेकिन वो बिल्ली नहीं पकड़ पाता। और जो बिल्ली है वो भी वहाँ से भाग जाती है और इचिजो भी उसका पीछे भागने लग जाता है। और यहाँ पे जो मारिका है वो धीरे धीरे अपनी आंखें खोलती है और देखती है कि वहाँ पे कोई भी नहीं है। और उसके बाद हमें सुकुमी को दिखाया जाता है जो कि प्रैक्टिस कर रही होती है निशाने की और सोच रही होती है कि मैं उस लकी चार्म को ख़रीद नहीं पाई, ऐसा नहीं है कि मेरे को किसी के लिए फीलिंग्स है। और उसका जो निशाना होता है वो भी नहीं लग रहा होता है, तो फिर वो गुस्सा करने लग जाती है। पर तभी वहाँ से वो बिल्ली आ जाती है और सुगुमे के पीछे टकरा जाती है और वो लकी चार्म उस बिल्ली के मुंह से गिर जाता है। और तभी वहाँ पे और बिल्ली भी वहाँ से निकल जाती है और तभी वहाँ पे इचिजो भी भागता हुआ आ जाता है और पूछता है कि क्या तुमने यहाँ पे कहीं पे बिल्ली देखा जो भागी है? तो सुगुमी उसको डायरेक्शन बता देती है। और तभी जो इचिजो है वो जाने से पहले उसके जो गन होता है उसको लेता है और निशाना लगा देता है और उसको गिफ्ट दे देता है और फिर वहाँ से भाग जाता है बिल्ली के पीछे। और तभी जो बिल्ली है वो वहाँ से रिटर्न आती है और उस चांप को वापस से उठा लेती है और भाग जाती है और इचिजो भी उसका पीछा करने लग जाता है। और सुगुमी वहाँ पे खड़ी रह जाती है। तभी हमें शू की शू को दिखाया जाता है जो कि अपने दोस्तों के साथ आया होता है। और तभी वहाँ पे बिल्ली आती है और शू के सर पे एक लकी चा, लकी चार्म को गिराते हुए चली जाती है। और लकी चार्म को देख के जो शू है वो एकदम हैरान हो जाता है और सोचता है कि मेरा जो प्यार है वो भी सक्सेसफुल हो जाएगा। और तभी वो एक लड़की को देखता है जो कि काफ़ी कमाल के युकाता में थी और बोलता है कि हे यंग लेडी, तुम काफ़ी ज़्यादा हॉट हो, और उस पर लाइन मारने की ट्राई करता है। और तभी देखता है कि वो रूरी है और रूरी उसको कमाल का मारती है वापस से। और उस वजह से जो शू के हाथ में चांप होता है वो कहीं पे उड़ जाता है। और यहाँ पे रूरी सोच रही होती है कि मैं ये सोच रही हूँ कि कहीं ओनोदेरा अपने चांप को बाई कर पाई या फिर नहीं। और यहाँ पे जो इचिजो होता है वो भागते भागते कहीं पे आ जाता है, कहीं सुनसान सा इलाका होता है और वो सोच रहा होता है कि पता नहीं मेरा चांप कहाँ चला गया। और तभी वहाँ पे एक लड़की उसके चांप को उठा के बोलती है कि क्या ये तुम्हारा है? तो फिर जो इचिजो है वो उसको शुक्रिया कहते हुए बोलने लग जाता है और तभी वो एकदम हैरान हो जाता है। और फिर हमें दिखाया जाता है कि वो चितोगे होती है।
और वो उसने युकाता पहना होता है जो कि काफ़ी कमाल की भी लग रही होती है। और फिर जो चितोगे है वो बोलती है कि ये वही चीज़ है जो फिर जो कि तुमने कुछ देर पहले ख़रीदा होता है, ख़रीदा था, और तुम्हें अपनी चीज़ों का हमेशा ख्याल रखना चाहिए खुद से। और जो इचिजो है वो बोलता है कि तुमने युकाता में क्यों चेंज कर लिया। तो चितोगे बोलने लग जाती है कि ऐसी कोई भी बात नहीं है, मैं बस क्यूरियस थी कि इसको लो, सभी लोग क्यों पहनते हैं इतना ज़्यादा। और फिर उसकी बुराई करना चालू कर देती है कि इसमें चलना भी काफ़ी मुश्किल है और ये काफ़ी ज़्यादा टाइट भी है और उसके ऊपर से मुझे ये भी नहीं पता कि मैं कैसी लग रही हूँ। तो इचिजो उसकी तारीफ़ करता है और फिर वो लोग चलने लग जाते हैं। और जाते हुए जो चितोगे है वो सोच रही होती है कि मैं नेक्स्ट ईयर भी युकाता को ट्राई करूँगी। और तभी उसको एक बोर्ड दिखता है और उस बोर्ड में लिखा था कि एक लड़का एक लड़की को तभी ये चाम देता है जब वो उसे प्रपोज़ करना चाहता है। ये सुनने के बाद उसको थोड़ा हंसी आ जाता है और सोचती है कि मुझे नहीं लगता कि इस जैसे को कभी एक लड़की मिलेगी। और यहाँ पे जो इचिजो होता है वो सोच रहा होता है कि पता नहीं इसने अचानक से युकाता क्यों पहन लिया। और फिर वो एक लंबी सी सांस लेता है और कुछ सोचता है जो कि हमें बताया नहीं जाता। फिर वो वापस से सोचने लग जाता है कि ये आखिरकार ये लकी चार्म मेरे हाथों में आ ही गया, पर लेकिन ये एक ऐसी चीज़ है जो कि किसी लड़के के पास नहीं होनी चाहिए, ये किसी लड़की के पास होनी चाहिए। और इसके अलावा मैंने उसे काफ़ी ज़्यादा परेशान भी किया है। और उसके बाद वो पीछे मुड़ता है और चितोगे को अपना चार्म दे देता है और बोलता है कि तुम इसे रख सकती हो। पर जो चितोगे है वो शुरुआत में कुछ भी रिएक्ट नहीं करती, पर तभी एकदम अचानक से वो एकदम हैरान हो जाती है। और ये देखने के बाद जो चीज़ होता है वो बोलता है कि ये इतना ज़्यादा अचानक से रिएक्शन क्यों दिया तुमने। तो चितोगे बोलने लग जाती है कि क्या तुम सही में मुझे ये दे रहे हो। तो इचिजो बोलता है कि हाँ। और इचिजो सोच रहा होता है कि ये अचानक से इतना ज़्यादा शर्माने क्यों लग गई। और यहाँ पे जो चितोगे है वो सोच रही होती है कि क्या सही में ये मेरे को प्रपोज कर रहा है। और ऐसे ही काफ़ी चीज़ें सोचते सोचते जो चितोगे है वो घबरा जाती है और वो पीछे हो जाती है, जिसकी वजह से उसका जो युकाता है वो थोड़ा सा खुल जाता है। और इचिजो बोलता है कि लाओ मुझे मदद करने दो उसको बांधने में। और जो चितोगे है वो मना करने लग जाती है कि मेरे पास मत आना, मैंने कोई अंडरवेयर नहीं पहना है। तो ये सुनने के बाद जो इचिजो है वो काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है और बोलता है कि तुमने अंडरवेयर क्यों नहीं पहना। तो चितोगे बोलने लग जाती है कि हमें युकाता के साथ अंडरवेयर नहीं पहनना चाहिए था ना, मुझे तो ऐसा लगा था। और ये सब सुन के वहाँ का माहौल काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाता है। और ऐसे ही काफ़ी देर तक बहस करने के बाद जो इचिजो है वो उसके युकाता को थोड़ा ठीक कर देता है। और जो चितोगे है वो शर्माते हुए बोलती है कि तुमने मेरे को जो चाम दिया है मैं उसके बारे में सोचूंगी। और यहाँ पे जो इचिजो है वो बोलता है कि तुम किस बारे में बात कर रही हो। तभी इचिजो की नज़र उस बोर्ड पे जाती है जहाँ पे लिखा था कि एक लड़का एक लड़की को प्रपोज करने के लिए ये चाम देता है। और ये देखने के बाद वो मना करने लग जाते हैं कि ऐसी कोई भी बात नहीं है। और ऐसी झमेले करने के चक्कर में जो चितोगे होती है उसका युकाता वापस खुल जाता है और वो उस पर चिल्लाने लग जाती है। फिर वहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हमें ओनोदेरा, सुगुमी, मारिका और शू को दिखाया जाता है जो कि एक साथ थे। और यहाँ पे ओनोदेरा सोच रही होती है कि काश मैं इचिजो के साथ थोड़ा और अकेले टाइम स्पेंड कर पाती। और जो मारिका होती है वो सोच रही होती है कि जो इचिजो है वो काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव था आज। और यहाँ पे जो शुगुमी और शू होते हैं वो दोनों टाइम पास कर रहे होते हैं। लकी चार्म को दिखाते हुए इसी तरीके से एपिसोड भी खत्म हो जाता है। तो कमेंट्स में बताना कि एपिसोड कैसा लगा। और वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो चुकी है तो ज़्यादा बकवास ना करते हुए सायोनारा।